गोंडवाना राज्य बस्तर क्षेत्र का भूमकल आंदोलन 1910 के महान क्रांतिकारी शहीद गुंडाधुर धुर्वा के 112वें शहीद स्मृति दिवस कार्यक्रम का आयोजन यमनार के सुदूर गांव अहेरी तालुका के पारंपरिक परमिली क्षेत्र द्वारा किया गया था।
अहेरी विधानसभा क्षेत्र के पूर्व विधायक दीपक दादा अत्राम ने कार्यक्रम की अध्यक्षता करते हुए समाज का मार्गदर्शन करते हुए कहा कि शहीद गुंडाधुर धुर्वा का जन्म बस्तर में हुआ था, जो अब छत्तीसगढ़ के नेता हैं। उन्होंने लोगों के अधिकारों के लिए बड़े पैमाने पर संघर्ष शुरू किया। इसके लिए उसने गांवों के युवाओं को संगठित किया और उनका गिरोह बनाया। उन्होंने दादा मीरी के उद्देश्य के लिए पूरे बस्तर में योजना बनाई। ब्रिटिश सरकार की वन नीति के विरोध में अनिवार्य दंड, धर्मांतरण, जबरन मजदूरी, नौकरशाही, भूमकल विद्रोह आंदोलन का गठन और जीत हुई। इस आदिवासी क्रांतिकारी का नाम इस देश के इतिहास से गायब हो गया है, इसलिए क्रांतिकारी शहीद गुंडाधुर धुर्वा को सम्मान और न्याय दिलाने के लिए उनके क्रांतिकारी विचारों को याद करने के लिए जल, जंगल, भूमि और जनजातीय भाषा, धर्म, संस्कृति, रीति रिवाजों, परंपराओं की रक्षा और पोषण उन्होंने विचार व्यक्त किया कि परिवार और समाज का विकास तभी होगा जब क्रांतिकारी शहीद गुंडाधुर धुर्वा के अमूल्य विचारों को अन्याय, उत्पीड़न और शोषण से मुक्त समाज के निर्माण के लिए लागू किया जाना चाहिए। अहेरी पंचायत समिति के अध्यक्ष भास्कर तलंडे, पंचायत समिति के सदस्य हर्षवर्धन अत्राम, यरमनार की सरपंच संध्या मधवी, परमिली की सरपंच किरण कोरेट, कुरुमपाली की सरपंच मुट्टा मडावी, किरण दमार के सरपंच नीलेश वेलाड़ी, यरमनार के उप सरपंच विजय अत्राम, पूर्व सरपंच बालाजी गावड़े, कमालपुर के पूर्व सरपंच सांबिया कालीन, अल्लापल्ली के पूर्व सरपंच और वर्तमान ग्राम सदस्य विजय कुसांके, कमलापुर के पूर्व उप सरपंच शंकर एटराम, पूर्व ग्राम सदस्य कैलाश कोरे ने भी समुदाय के सदस्यों को वित्तीय, शैक्षणिक और सामाजिक मुद्दों पर गहन मार्गदर्शन दिया। कार्यक्रम की शुरुआत ग्राम गायक डोलू मडावी और ग्राम भूमिया वर्लू मडवी ने गोंगू पूजा कर और इंद्रधनुष झंडा लहराकर की। कार्यक्रम का संचालन वासुदेव कोडापे ने किया। परिचयात्मक वक्ता बालाजी गावड़े थे और धन्यवाद प्रस्ताव थिरु सूरज अतराम ने दिया। अहेरी से INBCN NEWS के लिए आसिफ पठान की रिपोर्ट।